अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. तो कैसे आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और आप सबकी दुआ कैसे अल्हम्दुलिल्लाह हम सब एकदम ठीक है। तो आज मैं बनाने वाली हूँ बच्चों का favourite choco chip cup cake, जो बहुत पसंद होता है, हर बच्चों को पसंद होता है और जो बनाना बहुत आसान है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बड़ा सा बर्तन लेंगे और यहाँ पर एक स्ट्रेनर लिया है मैंने, आपके पास जो अवेलेबल है आप वो ले सकते हैं, स्टील या प्लास्टिक। और यहाँ पर वन एंड हाफ कप मैदा ऐड करेंगे and two teaspoon baking powder add करेंगे, वन टीस्पून baking सोडा ऐड करेंगे, हाफ़ टी स्पून नमक ऐड करेंगे, half cup cocoa powder add करेंगे और इन सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हम स्ट्रेन कर लेंगे स्ट्रेनर की हेल्प से। और ये सारे स्ट्रेन हो चुके हैं। अब इसमें हम हाफ़ कप शुगर ऐड करेंगे और इन सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरीके से हमें विस्कर से अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि जितने भी चीज़ें हैं आपस में मिक्स हो जाए। और उसके बाद हम इसे रख देंगे साइड में। फिर यहाँ पे एक बोल लिया है, उसमें मैंने रूम टेम्परेचर पे वन कप मिल्क ऐड करेंगे, एक अंडा ऐड करेंगे और एक कप हम इसमें दूध ऐड करेंगे। आप लोग चाहे तो इसमें one and fifty gram butter भी ऐड कर सकते हैं और इसे हम फोक की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इन सारी लिक्विड चीज़ों को हम इसे ड्राई इंग्रेडिएंट्स में मिक्स करेंगे। अच्छे से धीरे धीरे डालना है इसे और इसे अच्छे से हमें विस्कर की हेल्प से लाइट हैंड से एकदम हल्के हाथ से मिक्स करते रहना है, एकदम हल्के हाथों से और एक ही डायरेक्शन में मिक्स करना है। और यहाँ पे half teaspoon vanilla essence add करेंगे, इससे अच्छा फ्लेवर आता है इसमें। देख सकते हो इसकी कंसिस्टेंसी कितनी अच्छी हुई है। और अब इसमें हम half cup choco chip add करेंगे और इसे भी हम अच्छे से विस्कर से मिक्स कर लेंगे लाइट हैंड से। एकदम लाइट हैंड हमें यूज़ करना है इसमें, ज़्यादा कुछ ज़ोर से ऐसा एक ही डायरेक्शन में हमें करना है अभी। और इसके बाद मैंने रबर स्पून से जितने भी सारे इंग्रेडिएंट साइड में लगे हैं उसे भी हम मिक्स कर लेंगे। और अब मैंने यहाँ पर एक एल्यूमिनियम ट्रे लिया है। अगर आप लोगों के पास ये ट्रे नहीं मिल रही आप लोगों को या नहीं अवेलेबल है कहीं पर, तो इसकी जगह सिलिकॉन मोल्ड आते हैं, वो भी हम ले सकते हैं। और वही जहाँ से हम सिलिकॉन मोल्ड लेंगे वहीं पर ही ये कप केक पेपर भी मिलते हैं, वहीं से हमें ले लेना है। और यहाँ पर मैंने एक स्पून की हेल्प से जो हमने मिक्सचर रेडी करके रखा था वो ऐड करेंगे। इसे हम पूरा नहीं भरना है, थोड़ा थोड़ा खाली रखेंगे ताकि जब वो बेक होके ऊपर आएगा पूरा तो वो बाहर नहीं निकले, उस पेपर के अंदर ही रहे। और अब इसको अच्छे से हम टैप टैप कर लेंगे और फिर इसमें हम ऊपर से थोड़ा सा गार्निश करेंगे चोको चिप से, ताकि इससे एक अच्छा जब हम खाएं ना तो टेस्ट भी बहुत अच्छा है चोको चिप का और देखने में बहुत अच्छा लगता है। तो इसलिए ऊपर से थोड़ा सा चोको चिप ऐड कर देंगे।
तो चलिए हम इसे bake करते हैं। तो मैंने 180 डिग्री पे 15 मिनट के लिए ओवन को प्री हीट कर लिया है और उसके बाद चलिए अभी इसमें हम रख देंगे ट्रे। और गाइस मेरा ना जो ओवन का लाइट था वो ख़राब हो चुका था, पता नहीं कैसे मैं उससे ख़राब हो गया था। तो 180 डिग्री पे देख सकते हो मैं यहाँ पर इसे रख देंगे हम इसे 15 मिनट के लिए टाइम सेट करके। और ये मैंने टाइम सेट कर दिया 15 मिनट के लिए और ये ओवन स्टार्ट हो गया है। तो अब ये स्टार्ट हो गया पकने के लिए, तो हम इसे 15 मिनट के बाद चेक करेंगे। तो हो चुका है 15 मिनट और ये देख सकते हो माशाल्लाह कितना अच्छा fluffy देख के ही लग रहा है। और 15 मिनट में ही पूरा अच्छे से bake हो चुका था ये ट्रे और ये बहुत गर्म था तो मैं बहुत कंफ्यूज थी मैं कहाँ से पकड़ूँ, क्योंकि मैंने ओवन का ग्लव्स पहना था। अब हम एक टूथपिक लेंगे और उसे हम इसमें अंदर डाल के चेक करेंगे कि पक गया। ये देख सकते हो पूरी क्लीन निकली टूथपिक। तो मैं दूसरा वाला भी चेक कर लूँगी। तो चलिए अभी cake हो गया ठंडा, मैंने एक प्लेट में निकाल के रख दिया था ठंडा होने के लिए 10 मिनट के लिए। और ये देख सकते हो माशाल्लाह कितनी अच्छी तरीके से bake हो चुका है, कोई भी चीज़ कच्चा नहीं है। और ये देख सकते हो कितना स्पंजी है, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम बना है ये। तो आप लोगों को कैसी लगी मेरी recipe ज़रूर ट्राई करना, और अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और हाँ अगर ये recipe अच्छी लगी कमेंट्स करना। तो ये बच्चों का तो फेवरेट होता है, बच्चों को तो चोको चिप cupcake बहुत पसंद होता है, बनाना बहुत आसान है, आपने देख ही लिया recipe कैसी है। तो चलिए इंशाल्लाह मिलते ही ऐसे अच्छे recipe व्लॉग के साथ में, तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़।